फिरोजबाद में एक बार फिर भीर ने आन दा स्पोर्ट फैसला कर यूवक को सरयाम सजा दे डाली हुआ यूँ कि एक यूवक पर ट्यूशन जारही च्छात्रा ने मुबाइल फोन चीनने का आरोप लगाया था च्छात्रा के शोर मचाने पर भीर महां जमा हो गई और फिर आरोपी यूवक पर टूट पड़ी इस रिपोर्ट को देखिए भीर तंत्र का आन दे स्पोर्ट फैसला चोरी के आरोप में यूवक को पीटा कानून व्यवस्था पर उठे सवाल वीस मिनट तक डजनो लोगों ने पीटा फिरोजबाद की सडकों पर भीर का अन दे स्पोर्ट फैसली की तस्वीर हम आपको दिखाते हैं इन तस्वीरों में देखिए किस तरह यूवक अपनी बेगुना ही बता रहा है लेकिन इस भीर का क्या कहे जो आया उसने ही पीटा अफ़द्र शब्दों का इस्तेमाल किया बीस मिनट तक यूवक को जानवरों की तरह पीटा जाता रहा दरसल फिरोजबाद के थाना उत्तर के बोध श्रम रोड पर एक छात्रा त्यूशन पढ़ने जा रही थी शात्रा के मताबिक इसे बीच एक यूवक आया और उसका मोबाइल फोन छीन कर भागने लगा शात्रा की चीक सुन भीरतंत्र ने भाग रहे कथित लुटेरे को पकड़ लिया फिर हुआ ओन दे स्पॉर्ट फैसला हम आपको फिर दिखाते हैं कि किस सरहा भीर ने आरोपी को पकड़ कर लाथ घूसे से पिटाई की इस बीच ना तो पुलिस कर्मी दिखाई दिये और ना ही गश्ती दल जब भीर युवक को पीट पीट कर अधमारा कर चुकी इसके ठीक बात पुलिस मौके पर पहुची पुलिस को देख लोग इधर उधर निकलने लगे पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया और ठाने ले गई भीर तंत्र के ओन दे स्पॉट सजा से पुलिस की कारून व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं जबकि मौब लिंचिंग के मामले लगातार देश में हो रहे हैं अक्सर मानवता को तार-तार करने वाली तस्वीरे सामने आती रहती हैं इसके बाद भी पुलिस की सक्रियता नहीं दिखाई देती है देश में अक्सर इस तरह की तस्वीरे सामने आती रहती हैं इसके बाद भी पूलिस की सक्रियता इन सडकों पर नहीं दिखाए देती। आखिर कब थमेगा भीरतंत्र का ये कारनामा। ब्यूरो रिपोर्ट जनतंत्री टीवी